Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ caramel kheer की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। caramel kheer बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवरफुल होता है। ये नॉर्मल kheer की तरह ही बनता है, बस थोड़ा डिफरेंट होता है इसको बनाने का तरीका। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं caramel kheer. Caramel kheer बनाने के लिए हमें चावल चाहिए होंगे। ये मैंने मोटा चावल लिया है और चावल हमें 50 ग्राम लेना है। इस तरह का मोटा कच्चा चावल आपको किसी भी राशन की दुकान पे आराम से मिल जाएगा। इस चावल से जब आप kheer बनाएंगे तो kheer अच्छा गाढ़ा बनेगा, उसमें अच्छी सी थिकनेस आएगी। और अगर आपके पास ये चावल अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी बासमती rice से इस kheer को बना सकते हैं। चावल को इस तरह से धो करके, सोख करके आप kheer बनाने से दो घंटे पहले रख दीजिए। चूँकि हमें caramel kheer बनानी है तो सबसे पहले हमें caramel तैयार करना है। तो एक पैन में हाफ कटोरी चीनी ली है और इसमें मैंने टू टेबल स्पून पानी डाला है और इसे हमें मेल्ट कर लेना है। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रहेगी। इसे हमें कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और इसी तरह से ये चलाते चलाते caramel की शक्ल में आ जाएगी। इस शुगर सिरप को हमें कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। अगर आप थोड़ा भी इसे छोड़ेंगे तो ये जम जाएगा। आप चलाते चलाते ही इसे देखेंगे कि इसका कलर चेंज होने लगेगा और फिर ये caramel की शक्ल में तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं caramel बनकर तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, इस टाइम में गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है और इसे हमें कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा caramel तैयार हुआ है और इसका क्या प्यारा सा कलर आया है। अब हमें बहुत ही केयरफुली इसमें हाफ कप पानी डालना है। अब इसमें पानी ऐड करें तो बहुत ही हल्के हाथों से इसे चलाएं, वरना इसके तेज छींटे हाथों पे पड़ने का खतरा रहता है। Caramel तैयार हो चुका है, इसे एक साइड रख लेना है। Kheer बनाने के लिए हमने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है और दूध को हमने कढ़ाई में गर्म करने के लिए रखा है। आप kheer किसी पैन में भी बना सकते हैं और इसे हमें गर्म होने तक इस तरह से चलाना है। जब भी kheer बनाना हो तो उसके लिए आप फुल क्रीम दूध का ही यूज़ कीजिए। और अब हमें क्या करना है, हाफ कप पाउडर milk लेनी है और इसमें से थोड़ा दूध लेना है, चूँकि दूध हल्का गर्म है। इस पाउडर milk का हमें पेस्ट तैयार करना है और इस पेस्ट को हम लास्ट में यूज़ करेंगे kheer बनाने में।
दूध गर्म हो चुका है तो अब इसमें हमें चावल ऐड करना है। चावल को अच्छे से मसल लें ताकि चावल बीच से टूट जाए। अब देख रहे हैं मसलने से चावल अच्छे से टूटने लगा है तो इसे अब हम धीरे-धीरे करके दूध में डालेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम टू हाई रखनी है और इसे उबाल आने तक कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। अगर आप इसे चलाना छोड़ देंगे तो चावल नीचे बैठ जाएगा और गुठली गुठली जैसा जम जाएगा। पहले पाँच मिनट जब तक उबाल ना आ जाए हमें इस तरह से कंटिन्यूअसली चलाते रहना है और साइड में अगर दूध लग रहा है तो इसे भी इस तरह से छुड़ा लेना है। जैसे हम नॉर्मल चावल की खीर बनाते हैं उसी तरह से हमें इसे भी तैयार करना है। और आप देख सकते हैं दूध में अच्छे से उबाल आने लगा है और अब हमें गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देनी है और इसे ढककर 10 मिनट तक कुक करना है। 10 मिनट हो चुके हैं, चलिए एक बार हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए दूध चारों तरफ लगने लगा है। इसे हमें फिर से चला लेना है और चारों तरफ से दूध भी छोड़ा लेना है और फिर इसे हमें एक बार ढक करके 10 मिनट तक और कुक करना है। जब भी ढक्कन लगाकर इसे कुक करना हो तो गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर लीजिए, वरना दूध निकलकर बाहर आ जाएगा। खीर को ढककर कुक होते हुए 10 मिनट हो चुके हैं और आप देख रहे होंगे दूध थोड़ा गाढ़ा होने लगा है। दूध की मलाई चारों तरफ लगने लगी है। इसे हमें अच्छे से निकाल लेना है और इसको कंटिन्यू चलाते हुए एक बार हम चेक कर लेंगे चावल हमारा कुक हुआ या नहीं। चावल अच्छे से कुक हो चुका था क्योंकि चावल को मैंने खीर बनाने से दो घंटे पहले सोख करके रखा था। और अब इसमें हमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करने हैं, काजू, बादाम, पिस्ता और कलौंजी। आप इन सारे ड्राई फ्रूट्स को घी में फ्राई करके भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास इनमें से कोई ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आपको खीर बनाना हो तो खीर में आप दूध और चावल की रेशियो को हमेशा याद रखें। एक लीटर दूध में 50 ग्राम चावल ही यूज़ करें। और अब हमें खीर में मिल्क पाउडर का ये घोल ऐड करना है जो हमने पहले तैयार किया था। इसकी जगह पे आप कंडेंस मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। इससे खीर में अच्छा सा क्रीमी सा टेक्सचर आएगा और ये गाढ़ा भी बनाएगा। और अब इस टाइम पे हमें खीर में caramel ऐड करना है जिसे हमने पहले से बना के रखा हुआ था। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देखेंगे caramel डालते ही इसका कलर चेंज होने लगेगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, धीरे-धीरे इसमें कितना अच्छा प्यारा सा कलर आने लगा है। और साथ में इसमें हमें ज़ाफ़रान के धागे ऐड करने हैं। ये छः से सात ज़ाफ़रान के धागे डाल लिए हमने। और अब इसमें हाफ टेबल स्पून हरी इलायची का पाउडर डाला है। अगर आपके पास ये नहीं है तो इसकी जगह पे आप हरी इलायची को क्रश करके भी डाल सकते हैं।
आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, खीर गाढ़ी हो रही है और इसका टेक्सचर भी चेंज होने लगा है। तो इस टाइम पे अब इसे हमें हल्के हाथों से प्रेस करना है कि चावल अच्छे से मैशी हो जाए और चावल बिल्कुल भी खड़ा खड़ा ना दिखे खीर में। और अगर खीर आपको हल्की मीठी लग रही है, इसमें caramel डालने के बाद भी मीठा नहीं हुआ, तो आप इसमें हाफ कप चीनी और ऐड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं खीर का कलर कितना बढ़िया आया है, परफेक्ट caramel kheer बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर कितना परफेक्ट आया है, परफेक्ट caramel kheer बनकर तैयार हो चुका है। Caramel kheer बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाली होती है, बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। आप यकीन मानिए, इसे एक बार घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और देखिए ये आपके घर में सबको कितनी पसंद आएगी, स्पेशली बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। प्लीज़ हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी।